गर्मियों की गर्म दोपहर में चिड़िया का बेटा कुकू अपने घर में बैठा बोर हो रहा था। उसके मम्मा पापा भोजन लेने गए हुए थे। मैं थोड़ी देर जग्गू से खेल कर आता हूँ। ये सोचकर चिड़िया का बेटा कुकू जग्गू कौवे से खेलने चला जाता है। जग्गू अपने घर के पास ही अपने छोटे से स्विमिंग पूल में नहा रहा था। कुकू भी वहां पहुंच जाता है। अरे जग्गू, तुम तो बहुत मजे कर रहे हो और मैं घर अकेला बोर हो रहा था। चलो हम मेरे स्विमिंग पूल में नहाते हैं। बहुत गर्मी लग रही है, नहाने में बहुत मजा आएगा। फिर कुकू भी जग्गू के स्विमिंग पूल में नहाने लगता है। वो दोनों एक दूसरे पर पानी गिरा गिरा कर नहा रहे थे। वो खेल रहे थे। वो दोनों बच्चे थे। उन्हें क्या पता था कि इस समाज में अमीर और गरीब एक साथ नहीं खेल सकते। फिर जग्गू की मम्मा गोरी कौवी आ जाती है। अपने बेटे के साथ स्विमिंग पूल में कुकू को खेलता हुआ देखकर, ओए गरीब चिड़िया के छोटे बच्चे, जल्दी से मेरे जग्गू के स्विमिंग पूल से बाहर निकलो। कुकू डरते हुए स्विमिंग पूल से बाहर निकल आता है। फिर गोरी कौवी कुकू को मारना शुरू कर देती है। गरीब चिड़िया के गरीब बच्चे, मेरे बेटे के स्विमिंग पूल का सारा पानी गंदा कर दिया। तुमने सारे पानी में कीटाणु फैला दिए होंगे। आंटी मुझे छोड़ दें, मुझे छोड़ दें, मैं फिर कभी यहाँ नहीं आऊँगा। फिर गोरी कुकू को छोड़ देती है और कुकू रोता हुआ अपने घर वापस चला जाता है। मम्मा, आपने कुकू को क्यों मारा? मैंने ही उसे कहा था मेरे साथ खेलने को। चुप कर जाओ, अगर ज्यादा बोला तो लगाऊंगी मैं तुम्हारे भी। कुकू के मम्मा पापा भी घर आ चुके थे जब कुकू रोता हुआ घर जाता है। मम्मा मम्मा, गोरी आंटी ने मुझे बहुत मारा है। कुकू बेटा, क्या हुआ? आप वहाँ क्यों गए थे? मैं अकेला बोर हो रहा था और मैं जग्गू से खेलने चला गया। अच्छा अब चुप कर जाओ मेरे बच्चे, मैं गोरी से पूछूंगी। फिर कुकू चुप कर जाता है। खुद ही जग्गू ने मुझे अपने स्विमिंग पूल में नहाने को कहा और फिर उसकी मम्मा ने मुझे मारा।
मैं भी कल अपने बेटे को झरने पर लेकर जाऊंगा और वहाँ मेरा बेटा सारा दिन झरने पर नहाएगा। ये सुनकर कुकू को सारी मार भूल जाती है और वो खुश हो जाता है। सच? क्या सच पापा, आप कल मुझे झरने पर लेकर जाओगे ना? हाँ मेरी जान, अब आप ये दाना खा लें। फिर कुकू दाना खाता है और सो जाता है। फिर दूसरे दिन कुकू की मम्मा मुंह अंधेरे उठकर बिरयानी तैयार करती है। कुकू भी उठ जाता है और वो सब सारा सामान लेकर झरने की तरफ जाते हैं। रास्ते में उन्हें कीकी और बुलबुला मिल जाते हैं। वो एक पेड़ पर बैठे हुए थे। मम्मा चिड़िया, पापा चिड़िया और कुकू वहाँ रुकते हैं। कीकी और बुलबुले, मैं मम्मा और पापा के साथ झरने पर जा रहा हूँ। मैं आज सारा दिन झरने पर नहाऊंगा। क्या तुम भी मेरे साथ जाओगे? कुकू बेटा, बुलबुला और कीकी अपने मम्मा पापा को बताए बिना कैसे जा सकते हैं? आप यहीं रुकें, हम अभी अपने मम्मा और पापा को बताकर आते हैं। फिर कीकी और बुलबुला जल्दी से अपने घर जाते हैं। कीकी भी अपने मम्मा पापा से इजाज़त ले लेता है। बुलबुला भी आ जाता है और वो सब वहाँ से आगे बढ़ते हैं। अपने दोस्तों के साथ कुकू की खुशियाँ और भी बढ़ गई थीं। वो सब झरने पर पहुँच जाते हैं। झरने का पानी बहुत ठंडा था।
लो बच्चों, अब आप झरने के ठंडे पानी में नहाएं।
वन टू थ्री, चलो लगाओ छलांग। फिर वो सब झरने के पानी में नहाते हैं। मम्मा और पापा चिड़िया एक पेड़ की छांव में बैठे अपने बेटे को खुश देखकर बहुत खुश हो रहे थे। वो सब छांव में बैठकर बिरयानी खाते हैं और ढेर सारी बातें करते हैं। कुकू के लिए आज का दिन खुशियों भरा था। और फिर शाम के वो सब अपने घरों को वापस लौटते हैं। चिड़िया सुबह से काम कर रही थी। वो एक तिनका लाती है, उस पेड़ की डाल पर रखती है और दूसरा तिनका लेने चली जाती है। वो तो थकती भी ना थी। सारा दिन तिनके जमा करने के बाद वो चिड़िया उन्हें जोड़ जोड़ कर अपने लिए एक छोटा सा घोंसला बना लेती है। अब मेरा घोंसला बन गया है, ये पेड़ ठीक है, अब यहाँ मैं अपने अंडे दे सकूंगी। उस छोटी चिड़िया को अपने आसपास बोलते हुए इंसानों से कोई डर नहीं था, क्योंकि वो ऊंचे पेड़ के ऊपर खुद को सुरक्षित समझ रही थी।
और फिर चिड़िया अपने घोंसले में दो अंडे देती है। सारा दिन काम करने से अब उसे कुछ थकान महसूस हो रही थी। और फिर अचानक अंधेरा बढ़ जाता है, क्योंकि किसान की पत्नी ने अपने आंगन में लाइट बंद कर दी थी। चिड़िया भी सो जाती है और इंसानों की आवाज़ें भी बंद हो जाती हैं। सुबह होते ही चिड़िया उठकर अपने अंडों पर बैठ जाती है। छोटू उठो, जल्दी करो बेटा, स्कूल से देर हो रही है।
छोटू की मम्मा सुनो, मेरी कुल्हाड़ी कहाँ है? मैं खेतों में जा रहा हूँ।
छोटू के पापा, वहाँ बैलगाड़ी के पास ही आपकी कुल्हाड़ी रखी थी मैंने। चिड़िया बैठी खामोशी से ये सब देख रही थी। छोटू, ये तो हुआ इनका बेटा और वो होगी मम्मा, और जो इंसान बैलगाड़ी लेकर जा रहा है वो जरूर छोटू का पापा होगा। इन इंसानों में भी हम पक्षियों की तरह बहुत प्यार है। ये रिश्ते भी कितने प्यारे होते हैं। ऐसे बैठी चिड़िया खुद से बातें करती है। फिर दोपहर को चिड़िया को प्यास लग जाती है और वो किसान के घर में लगी टूटी से कतरा कतरा टपकते हुए पानी को देखकर वहां जाती है। टूटी से पानी कतरा कतरा टपक रहा था, मगर चिड़िया अपनी चोंच ऊपर करके पानी पी लेती है और फिर से अपने घोंसले में जाकर बैठ जाती है। शाम और फिर सवेर, दोपहर और फिर शाम, ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं और चिड़िया के अंडों से दो छोटे-छोटे बच्चे बाहर निकलते हैं, जो अंडों से बाहर आते ही चूं-चूं शुरू कर देते हैं। किसान की पत्नी जब घर में झाड़ू लगाती हुई पेड़ के नीचे आती है तो पेड़ के नीचे पक्षियों के पंख और सूखे तिनके देखकर ऊपर देखती है तो उसे चिड़िया का घोंसला नजर आता है। मैं भी कहूँ, आज सुबह से चिड़िया की चूं-चूं की आवाज़ कहाँ से आ रही है। अब पता चला हमारे आंगन में तो चिड़िया ने घोंसला बना रखा है।
चिड़िया का घोंसला कहाँ है मम्मा, कहाँ है? मैं चिड़िया के बच्चे पकड़ूंगा।
ये सुनकर तो चिड़िया की जान ही निकल जाती है और वो अपने बच्चों को पंखों में छुपाकर नीचे देखने लगती है। नहीं बेटा, वो मर जाएंगे, हमें पक्षियों की रक्षा करनी चाहिए। जाओ एक डिब्बे में पानी और दाना डाल कर लाओ। फिर छोटू एक डिब्बे में पानी और दाना लाकर चिड़िया के घोंसले के नीचे आंगन में रख देता है। चिड़िया भी कई दिनों से भूखी थी, दाना देखकर उससे रहा नहीं जाता।
वो झट से दाना खाने आती है। छोटू और उसकी मम्मा थोड़ी दूर खड़े उसे देखकर बहुत खुश होते हैं। फिर चिड़िया कुछ दाने खा लेती है और अपने बच्चों के लिए भी ले जाती है।
देखा छोटू, जैसे हम आपसे प्यार करते हैं, पक्षी भी अपने बच्चों से ऐसे ही प्यार करते हैं।
शाम को जब किसान घर आता है तो पेड़ के नीचे फिर से तिनके गिरे हुए थे।
ये गंदगी कहाँ से आई है? हम्म, तो घोंसला बना रखा है चिड़िया ने पेड़ के ऊपर। मैं अभी इसे उतार देता हूँ।
चिड़िया फिर से डर जाती है। किसान पेड़ के ऊपर चढ़ने ही वाला था कि उसकी पत्नी वहाँ आती है।
ऐसा ना करें, बेचारी चिड़िया कुछ दिनों में चली जाएगी। ये घोंसला ना उतारें, ये भी ऐसे ही किसी का घर है जैसे ये हमारा घर। किसान रुक जाता है। मगर ये गंदगी मुझे अच्छी नहीं लगती, मैं साफ कर देती हूँ ये गंदगी।
रात होते ही लाइट फिर से बंद हो जाती है और वो इंसान फिर से सो जाते हैं। आज चिड़िया और उसके बच्चों ने पेट भर दाना खाया हुआ था, इसलिए जल्दी ही वो सब भी सो जाते हैं। ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं और चिड़िया अपने बच्चों को उड़ना सिखा लेती है। चिड़िया अपने बच्चों के साथ उड़ती हुई किसान की पत्नी के पास आती है। वो उसे गौर से देखे जा रही थी, मानो वो किसान की पत्नी को धन्यवाद बोल रही हो। और फिर चिड़िया अपने बच्चों को साथ लेकर सुरक्षित वहाँ से उड़ जाती है। प्यारे दोस्तों, क्या आपके घर में भी कभी किसी पक्षी ने घोंसला बनाया है? अगर बनाया है तो कमेंट में जवाब दें। आपका धन्यवाद।